jeevan utsah news की आज दिन भर की 10 बड़ी खबरों में आपका स्वागत है।
हिमाचल प्रदेश सरकार ने राशन कार्ड धारकों का बढ़ाया आटा और चावल का कोटा। हिमाचल सरकार ने प्रदेश के साढ़े उन्नीस लाख राशन कार्ड धारक परिवारों के लिए राशन का कोटा बढ़ाया है। उपभोक्ताओं को इसी महीने से ही राशन डिपो में पंद्रह किलो आटा और आठ किलो चावल देने के निर्देश दिए हैं। पहले उपभोक्ताओं को सात किलो तक चावल और तेरह किलो तक आटा प्रति राशन कार्ड दिया जा रहा है। हिमाचल में पहली बार आयोजित होगी अंतर जिला महिला क्रिकेट प्रतियोगिता। हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन महिला क्रिकेट को बढ़ावा देने के लिए मई में पहली बार अंतर जिला महिला क्रिकेट प्रतियोगिता करवाएगी। प्रदेश के हर जिले की टीम का चयन किया जाएगा। रविवार को क्रिकेट स्टेडियम धर्मशाला में एचपीसीए अध्यक्ष आरपी सिंह की अध्यक्षता में हुई अपेक्स काउंसिल की बैठक में यह फैसला लिया गया। कालका शिमला रेल लाइन विद्युतीकरण के लिए यूनेस्को से ली जाएगी मंजूरी। यूनेस्को की ओर से विद्युत धरोहर घोषित कालका शिमला रेलवे लाइन को विद्युतीकृत करने की तैयारी है। रेलवे बोर्ड ने इसे लेकर उत्तर रेलवे अंबाला मंडल को हेरिटेज इम्पैक्ट असेसमेंट रिपोर्ट और डीपीआर तैयार करने के निर्देश दिए हैं। एचआईए रिपोर्ट के आधार पर यूनेस्को से रेल लाइन के विद्युतीकरण की मंजूरी ली जाएगी। हमीरपुर के रोहिन पटियाल ने उत्तीर्ण की एनडीए की प्रवेश परीक्षा। डीएवी पब्लिक स्कूल हमीरपुर के छात्र रोहिन पटियाल ने एनडीए की प्रवेश परीक्षा उत्तीर्ण कर स्कूल का नाम रोशन किया है। प्रधानाचार्य विश्वास शर्मा ने कहा कि छात्र का चयन एनडीए की तकनीकी एंट्री योजना के तहत हुआ है। उन्होंने कहा कि रोहिन ने एनडीए की परीक्षा के लिए कोई कोचिंग नहीं ली थी। रोहिन की उपलब्धि पर डीएवी स्कूल के अध्यक्ष आनंद स्वरूप ने प्रधानाचार्य और शिक्षकों को बधाई दी है। करोड़ों रुपए की लागत से दाड़लाघाट में स्थापित होगा पशु चिकित्सा फार्मासिस्ट प्रशिक्षण संस्थान। संजय अवस्थी। सोलन जिला के अर्की विधानसभा क्षेत्र के दाड़लाघाट में चौदह करोड़ रुपए की लागत से पशु चिकित्सा फार्मासिस्ट प्रशिक्षण संस्थान स्थापित किया जाएगा। यह जानकारी मुख्य संसदीय सचिव संजय अवस्थी ने ग्राम पंचायत क्यारड़ में एक जनसभा को संबोधित करते हुए दी। मुख्य संसदीय सचिव ने कहा कि दाड़लाघाट में स्थापित किए जाने वाले पशु चिकित्सा फार्मासिस्ट प्रशिक्षण संस्थान के लिए केंद्र सरकार द्वारा प्रथम किश्त के रूप में चार दशमलव पचास करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत की गई है। यह हिमाचल का प्रथम संस्थान होगा। आर्थिक तंगी से जूझ रहे एचआरटीसी को इलेक्ट्रिक बसें खरीदने का संकट। करीब चौदह करोड़ की आर्थिक तंगी से जूझ रहे एचआरटीसी को 1500 इलेक्ट्रिक बसें खरीदने के लिए वित्तीय संकट खड़ा हो गया है। ऐसे में हिमाचल पथ निगम प्रबंधन कर्ज लेकर डीजल बसों के बदले नई इलेक्ट्रिक बसें खरीदने के पक्ष में नहीं है। डीजल बसों की अपेक्षा दोगुनी कीमत अदा करके इलेक्ट्रिक बसों को खरीदने से कतरा रहा है। एचआरटीसी के अनुसार एक एक करोड़ की ई बसों को खरीदने के बाद निगम के कारोबार में कोई ज्यादा वृद्धि नहीं होगी।
ठियोग के चिखड़ गांव के अतुल अमेरिका की कंपनी के बने सीईओ। ठियोग के चिखड़ गांव के अतुल शर्मा अमेरिका की कंपनी रूडर फिन इंडिया में सीईओ के पद पर तैनात हुए हैं। कंपनी का मुख्य कार्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क में है। वर्तमान में वे अभी भारत से ही सेवाएं देंगे। अमेरिका की कंपनी ने अतुल शर्मा को सालाना ढाई करोड़ रुपए का पैकेज दिया है। चंबा में लगे भूकंप के झटके, घरों से बाहर निकले लोग। HIMACHAL PRADESH के चंबा जिले में सोमवार सुबह भूकंप के झटके महसूस किए गए। भूकंप के झटके लगते ही लोग घरों से बाहर की ओर दौड़ पड़े। इस दौरान अफरा तफरी का माहौल पैदा हो गया। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार भूकंप के कारण जिले में किसी तरह के जान माल के नुकसान की कोई सूचना नहीं है। एसडीएम मनीष कुमार सोनी ने की महिला व बाल विकास विभाग की विभिन्न योजनाओं की समीक्षा। हमीरपुर में सोमवार को एसडीएम मनीष कुमार सोनी ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की खंड स्तरीय टास्क फोर्स बैठक की अध्यक्षता की। उन्होंने बताया कि बाल विकास परियोजना हमीरपुर के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों में महिला व बाल विकास विभाग की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना और अन्य योजनाओं के सराहनीय परिणाम सामने आ रहे हैं। इन्हीं योजनाओं के परिणाम स्वरूप हमीरपुर खंड में शिशु लिंगानुपात और बच्चों व महिलाओं के पोषण में काफी सुधार देखने को मिल रहा है। HIMACHAL PRADESH में बारिश और बर्फबारी से बढ़ी ठंड, 23 तक मौसम खराब रहने का पूर्वानुमान। HIMACHAL PRADESH के निचले क्षेत्रों में बारिश और पहाड़ों में बर्फबारी का दौर जारी है। रोहतांग दर्रा, Hanuman Tibba, Dev Tibba, seven sister peak, Manali peak आदि चोटियां फिर बर्फ से लकदक हो गई हैं। राजधानी शिमला और पर्यटन नगरी मनाली में रविवार को बारिश से ठंड बढ़ गई है। प्रदेश में 23 मार्च तक मौसम खराब रहने का पूर्वानुमान है।